सभी साथियों को राम राम, नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे और UP POLICE constable की तैयारी भी बहुत बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। आप सभी इंतजार में कि इसकी जो री एग्जामिनेशन की डेट होंगी, यानी न्यू डेट आपकी एग्जामिनेशन की कौन सी होने वाले हैं, कौन से महीने में एग्जामिनेशन होगा। तो यहाँ पे कुछ डेट की अपडेट निकल के आ रही है, मतलब कुछ इस तरीके से इंफॉर्मेशन काफी ज्यादा सर्कुलेट हो रही है, जो कि इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि कितनी रियल फेक क्या है और फिलहाल की स्थिति में क्या चल रहा है और कब तक आपका एग्जामिनेशन हो सकता है। तो जो भी बच्चे जिन्होंने भी UP POLICE constable के लिए फॉर्म अप्लाई किया था वो वीडियो को लास्ट तक देख लेना। यहाँ पे दो अपडेट ये निकल के आ रही हैं जो लेटेस्ट मैं आप सभी को प्रोवाइड कराने वाला हूं। तो सभी बच्चे वीडियो को लाइक शेयर कर दें ताकि सभी बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए और फ्यूचर में हर एक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप कनेक्टेड जरूर रहिएगा ताकि हर एक इन्फॉर्मेशन का अपडेट आप सभी को रेगुलर सबसे पहले मिलता रहे। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे चलते हैं और ये कहीं ना कहीं से आप सभी को भी थोड़ी बहुत देर में हो सकता है कि आपको इन्फॉर्मेशन ये मिल भी गई हो, अगर नहीं मिली है तो थोड़ी बहुत देर में भी आपके पास सर्कुलेट होके ये पहुंच सकती है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि UP POLICE एग्जामिनेशन 16 अप्रैल और 17 अप्रैल को दो दिन चार पालियों में आयोजित होगी UP POLICE भर्ती परीक्षा, नई तिथि घोषित। तो कुछ इस तरीके से ये इसकी हेडिंग है। साथ ही में यहाँ पे दे रखा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा UP POLICE एग्जामिनेशन 17 फरवरी 2024 को दिन शनिवार और 18 फरवरी 2024 को दिन रविवार को दो दिन चार पालियों में आयोजित की गई थी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। अब UP POLICE भर्ती परीक्षा को रद्द करने के आदेश दिए हैं और छह महीने के भीतर दोबारा परीक्षा आयोजित करने के निर्देश दिए हैं। यह आदेश उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर गृह विभाग द्वारा जारी किया गया है। क्या जारी हुआ है आधिकारिक नोटिस यहाँ पे कुछ इस तरीके से दे रखा है, लेकिन जो पॉइंट है वो इसे लेके है कि ये UP POLICE एग्जामिनेशन 16 अप्रैल और 17 अप्रैल यहाँ पे बोला हुआ है। तो यहाँ पे मैंने कई ग्रुप में देखी है, सर्कुलेट हो रही है, बच्चों ने मेरे पास भी भेजी कि इसका क्या रियल चीज है, क्या ऑथेंटिक है, इसके बारे में बताइए जिससे कि कंफर्म हो। आप सभी को बता दें कि एक और यहाँ पे डेट बार बार घूम रही है, वो है 19 जून। 19 जून के बारे में भी कुछ के द्वारा बताया जा रहा है कि 19 जून को भी एग्जामिनेशन हो सकता है। अब यहाँ पे दो चीजें निकल के आ गई। पहली बात तो 16 और 17 अप्रैल एक डेट बताई जा रही है और इसके अलावा फिर यहाँ पे 19 जून भी बताई जा रही है। तो 19 जून को तो I think Sunday है, लेकिन 16 और 17 अप्रैल को आपका संडे नहीं है, शायद ट्यूसडे और वेडनेसडे है। तो यहाँ पे जो चीजें लग रही हैं वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हैं, क्योंकि देखो अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो मैं आप सभी को एक चीज समझा देना चाहता हूं जिससे कि आप सभी को कुछ चीजें क्लियर हो जाएं और फिर मैं इसकी सारी चीजें आप सभी को समझाऊंगा कि ये चीजें निकल के कहां से आ रही हैं। बस एक मिनट आप सभी को देना पड़ेगा, अभी मैं आप सभी को बताता हूं कि इसका क्या है सीन पूरा। एक मिनट दीजिए बस।
देखो, अगर आप ये वाला स्टेटमेंट देखेंगे जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा दिया गया था, इसमें स्पष्ट ये बोला गया है कि निरस्त करने तथा आगामी छह माह के भीतर ही दोबारा परीक्षा कराने का आदेश दिए हैं। तो यहाँ पे जो ये छह माह है ना, ये ही सबसे बड़ी बात है कि अगर ऐसा होता कि इस परीक्षा को इतनी जल्दी कराना होता, जैसे कि इस नोटिस में बताया जा रहा है कि 16 और 17 अप्रैल को हो रही है, तो यहाँ पे ये निर्देश दिए जाते हैं कि बहुत ही जल्द आपकी परीक्षा की जो नई तिथियाँ होंगी वो जारी कर दी जाएँगी। लेकिन यहाँ पे ये जो छह महीने वाली बात है, इससे ये चीज स्पष्ट हो जाती है कि जो आपका एग्जामिनेशन होने वाला है वो कहीं ना कहीं लोकसभा इलेक्शन के बाद ही आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो जो अभी ये डेट्स हैं, अभी कहीं ना कहीं ये डेट्स मुझे नहीं लगता कि 16 और 17 अप्रैल को होंगी। बाकी का कितना सही है कितना गलत है, क्योंकि जब तक कोई चीज ऑफिशियल जारी ना हो जाए उससे पहले ये कह पाना बहुत मुश्किल है कि एग्जाम होगा या नहीं होगा इन डेट्स में। जैसे कि लास्ट टाइम आप सभी को बताया कि 11 फरवरी का जब नोटिस जारी हुआ था तो मैंने कंफर्म आपको बता दिया था कि नोटिस एकदम ऑफिशियल है और 11 फरवरी की बात चल रही है। फिर 17 फरवरी का नोटिस जारी हुआ था तो भी मैंने आपको कंफर्म कर दिया था कि भाई 17 फरवरी को ऑफिशियल जानकारी है। लेकिन ये जो जानकारी है वो ऑफिशियल नहीं है, ना ही 19 जून वाली ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है। फिर मैंने इसे चेक किया अच्छी तरह से कि ये इंफॉर्मेशन कहां पे दी गई है। तो अब मैं आप सभी को देखो इस इंफॉर्मेशन का सोर्स भी आप सभी को बता देता हूं कि इस इंफॉर्मेशन का सोर्स कहां है। तो यहां देखेंगे इस वाली एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे कुछ इस तरीके से ये अपडेट की गई है ये चीजें, मतलब किसी ने एक आर्टिकल लिखा है, यहाँ पे इसे मैं दोबारा से रिफ्रेश करके दिखाता हूं, अगर दिख जाए तो ऐड वगैरह आ रहे हैं। यहाँ पे कुछ इस तरीके से आर्टिकल लिखा है, UP POLICE एग्जामिनेशन 16 अप्रैल और 17 अप्रैल को दो दिन में चार पालियों में आयोजित होगी, UP POLICE भर्ती परीक्षा नई तिथि घोषित। बाकी का फिर मैंने यहाँ पे पूरी चीजों को यहाँ पे चेकआउट किया, यहाँ पे कुछ इस तरीके की कोई भी ऐसी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं है जिससे कि ये कंफर्म हो सके कि भाई आपका एग्जामिनेशन 16 और 17 अप्रैल को होने वाला है। यानी कि ये जो इंफॉर्मेशन है किसी एक वेबसाइट पे सिर्फ ब्लॉग टाइप से जैसे पोस्ट कर दी जाती है उस तरीके से है। तो ये जो डेट्स हैं वो संभवतः हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, लेकिन अभी के लिए ऑफिशियल डेट नहीं है। और जो मुझे लगता है, मुझे भी ये लगता है कि 16 और 17 अप्रैल को तो एग्जामिनेशन संभव नहीं है, कहीं ना कहीं लोकसभा इलेक्शन के बाद ही आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी रखें, वो आप सभी के लिए जरूरी रहेगा। रही बात 19 जून की, तो 19 जून की मेरे पास कोई ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं है, ना ही इस तरीके का कोई नोटिस है। कुछ बच्चों के द्वारा इसके बारे में पूछा गया पूछा गया है कि सर 19 जून के बारे में भी बताया जा रहा है कि ये जो परीक्षा है वो 19 जून को हो सकती है। अगर इसके बारे में कुछ भी अपडेट होगा तो मैं आप सभी को प्रोवाइड 110% टाइम टू टाइम करा दूंगा। आप सभी को पता है कि 11 फरवरी की भी जो आपकी लास्ट डेट अनाउंस हुई थी वो सबसे पहले मैंने आप सभी को बताई थी कि 11 फरवरी आपकी डेट अनाउंस हो चुकी है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने बोला था कि फेक है, लेकिन आप सभी को पता है कि समय के साथ जब नोटिस आता है तो कंफर्म हो जाता है।
अगर नोटिस भी नहीं आता है और मुझे डेट मिलती है तो मैं 110% आपको कंफर्म कर दूंगा किस डेट को आपका एग्जामिनेशन होने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। भाई बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं असिस्टेंट रेडियो ऑपरेटर, उसके लिए मैंने कट ऑफ की एक वीडियो बना दी है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाके प्लीज उसे देख लीजिएगा, उसमें आप सभी को क्लियर हो जाएगा। मैंने ईच एंड एवरीथिंग उस चीज में छोटी से बड़ी चीजों को एक्सप्लेन करके बताया है कि किस बेस पे मैं आपकी कट ऑफ बता रहा हूँ, कैसे कट ऑफ बता रहा हूँ, कॉम्पिटिशन किसका कितना ज्यादा है, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने आप सभी को बता दिया, ठीक है। चलो, मेरा हाथ टूटा हुआ है और अब बिल्कुल सही है तो बिल्कुल लग सकते हो, UP POLICE में तो लग सकते हो, बाकी का मुझे नहीं पता, लेकिन UP POLICE में लग सकते हो। तो ये दोनों जो डेट है, अगर इस तरीके का नोटिस आता है तो आप इसे ऑफिशियल ना माने, ये पूरी तरह से अभी इसके बारे में कोई ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं है, ये सिर्फ एक ब्लॉग टाइप से है और मुझे संभावना भी नहीं लगती कि इस डेट को एग्जामिनेशन होगा। हाँ, 19 जून को संभवतः हो भी सकता है क्योंकि लोकसभा इलेक्शन भी आपके कंप्लीट हो चुके होंगे, साथ ही में इस दिन संडे भी पड़ रहा है, तो इस दिन संभावना थोड़ी सी बन रही है। तो मैं आप सभी को सिर्फ इतना ही कहूंगा कि देखो लास्ट जो आपके एग्जामिनेशन हुए हैं 17 एंड 18 फरवरी को, 17 एंड 18 फरवरी को जो एग्जामिनेशन हुए हैं वो पेपर अच्छे से एनालिसिस कर लेना, उसके बेस पे जो आपको तैयारी करनी है वो भी कर लेना। लेकिन यहाँ पे इस बार कुछ ये हो सकता है कि आपका जो एग्जामिनेशन ऑफलाइन हुआ है उसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं। मैं तो यही कहूंगा कि अगर गवर्नमेंट किसी भी तरीके से हाइब्रिड मोड तरीके से आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा दे तो हाइब्रिड से बेस्ट ऑप्शन कोई हो नहीं सकता, क्योंकि हाइब्रिड में मुझे नहीं लगता कि किसी भी प्रकार से कोई धांधली कर सकता है, ना तो paperleak होने की संभावना रहेगी, ना ही पेपर हैक होने की संभावना रहेगी। तो दोनों ही पॉसिबिलिटी वहां पे खत्म हो जाएंगी, जिससे कि ईमानदारी से बच्चे सिलेक्शन ले पाएंगे। बाकी का कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि, अ, मैंने एग्जामिनेशन नहीं दिया था तो क्या मैं दोबारा एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट कर पाऊंगा? तो यस, आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अगर पिछली बार का एग्जामिनेशन आपने नहीं दिया था तो आपको कोई समस्या नहीं होने वाली है, क्योंकि एज पर नोटिस आप सभी को ये क्लियर होना चाहिए कि यहाँ पे इन्होंने क्लियर बोला हुआ है कि जो भी बच्चे, जो भी अभ्यर्थी जिन्होंने भी फॉर्म अप्लाई किया था वो सभी इसके लिए पात्र होंगे। यहाँ पे क्लियर आप सभी देख सकते हैं, बोला हुआ है कि आवेदन करने वाले सभी पात्र अभ्यर्थ-, अभ्यर्थियों को। तो यहाँ पे अगर ये होता कि उपस्थित होने वाले सभी अभ्यर्थियों को, तो आप एब्सेंट हैं तो आप इस परीक्षा में शामिल नहीं हो पाते, लेकिन यहाँ पे आवेदन करने वाले सभी पात्र अभ्यर्थियों के बारे में बोला गया है कि सभी को पुनः यहाँ पे अवसर दिया जाएगा। तो ये आप सभी के लिए बहुत ही प्लस पॉइंट है, तो सभी बच्चे एग्जामिनेशन दे सकते हैं, भले ही आप एब्सेंट हुए हो या प्रेजेंट। अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा है और पहले आपका एडमिट कार्ड आया था तो निश्चित रूप से आप इसकी परीक्षा दे पाएंगे। तो अभी के लिए जो डेट्स हैं उन डेट्स को आप सीरियस मत लो, बाकी का तैयारी करते रहो, वो आप सभी के लिए जरूरी है। परीक्षा की अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं ये जो परीक्षा होगी वो जून जुलाई तक जाने वाली है, संभवतः जून जुलाई में ही आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। आप सभी के एग्जामिनेशन के लिए वेरी बेस्ट ऑफ लक, आराम से तैयारी करो। जो मौका आपको दोबारा मिल रहा है, शायद हर किसी को ये मौका नहीं मिलता है। अगर आपको ये मौका मिला है तो इस मौके का फायदा भी उठाना है और हर हाल में सिलेक्शन आपको लेना है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।